What the tech is going on friends, मेरा नाम है विकी IndiCoder की तरफ से और आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है।
और अभी अभी दोस्तों मैं जब एडिट करने जा रहा था मैंने देखा कि प्राइसेस फिर से अपडेटेड हो चुका है और इस बार और भी ज्यादा हमें डिस्काउंट मिल रहा है। तो अगर आप बेस्ट प्राइसिंग चाहते हो देन अभी चेकआउट करो, लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा।
और मेरे दोस्त जिसका डर था वही हुआ, प्राइसेस फ्लक्चुएट होना स्टार्ट हो चुका है। तो मैंने सोचा क्यों ना चलो फिर से एक लिस्ट बना देते हैं अपडेटेड प्राइसिंग के साथ लिस्ट। और इस वीडियो में स्पेसिफिकली अंडर 40,000 के रेंज के बेस्ट LAPTOPS को कवर करने वाला हूं। मैंने ऑलरेडी प्रोडक्टिविटी लैपटॉप के ऊपर हर रेंज में एक वीडियो बना दिया है, गेमिंग LAPTOPS के ऊपर एक वीडियो बना दिया है, तो उन वीडियो को भी जाके चेकआउट कर सकते हो। लेकिन इस वीडियो में हम सिर्फ 40K के अंदर के बेस्ट स्टूडेंट ग्रेडेड LAPTOPS के लिए बात करेंगे। और दोस्तों सभी प्रोडक्ट्स का लिंक आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। भाई बहुत रिसर्च करके वीडियो बना रहा हूं, उन्हीं लिंक से परचेस करना, ओके। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना। तो मेरे इस नए लिस्ट में जो मिनिमम बजट वाला लैपटॉप है उसका नाम है Asus Vivobook 14 और ये आपको 33,000 कॉस्ट करेगा। ऑल्दो मैं इसको रिकमेंड नहीं करूंगा, मतलब मैं कहूंगा कि आप और 1000 ज्यादा स्पेंड करो, बट फिर भी अगर बजट की बहुत ही ज्यादा लिमिटेशन है देन इस लैपटॉप को कंसिडर कर सकते हो। इसमें आपको मिल जाएगी एक 14.1 इंच की display, Intel Core i3 10 generation processor, four G B RAM, one T B H D D, but आपको एक एडिशनल एम डॉट टू स्लॉट मिल जाता है। यानी कि अगर आप कभी चाहते हो देन यहाँ पर एक एस एस डी भी ऐड कर सकते हो, लैपटॉप का परफॉर्मेंस बेटर हो जाएगा। बट यहाँ पर आपको कोई भी MS office का सपोर्ट नहीं मिलेगा, तो इस बात पे ध्यान रखना। और हाँ, फिर से बता देता हूँ, इसका प्राइस है 32,990। टाइट बजट है तो ले सकते हो, बट मैं कहूँगा कि आप नेक्स्ट वाला लैपटॉप लो और वो है Lenovo Ideapad Slim 3। इसको मैंने मेरे प्रीवियस वर्जन में भी कवर किया था। थैंकफुली इसका प्राइस फ्लक्चुएट नहीं हो रहा है। ये आपको मिल जाएगा 34,000 रुपीज़ में और यहाँ पर आपको मिल जाएगा लार्जर 15.6 इंच की full HD display, same Intel Core i3 10 generation processor, four G B RAM, two fifty six G B S S D और रैम भी अपग्रेडेबल है बट रिप्लेस करके। और यहाँ पर दोस्तों आपको MS office भी बंडल मिलता है। तो मेरे दोस्त इसीलिए ही मैं कह रहा था कि आप एक हज़ार रुपये ज़्यादा स्पेंड करो, बिकॉज इस लैपटॉप में आपको एक एस एस डी वाली स्टोरेज तो मिल ही जाएगी, साथ में यहाँ पर आपको MS office का भी लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन मिल जाता है, जो कि स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो 35,000 रुपीज़ में नो ब्रेनर। अब इसी सेम लैपटॉप का दोस्तों एक एट जी बी रैम वेरिएंट भी है और मेरे रिसर्च के अनुसार ये करंटली मार्केट में चीपेस्ट एट जी बी रैम वाला लैपटॉप बन जाता है। सभी स्पेक्स यहाँ पर सिमिलर है, बस यहाँ पर आपको फोर जी बी के बदले में आठ जी बी रैम मिलेगी और प्राइस है 35.5 थाउजेंड रुपीज, यानी कि डेढ़ हजार रुपीज आप ज्यादा स्पेंड करो बट आपको डबल रैम मिल रही है। मुझे लगता है काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब टेंथ जनरेशन, टेंथ जनरेशन सुन के अगर आप थक चुके हो देन आपके लिए एक लेटेस्ट जनरेशन वाला लैपटॉप है और वो है Acer Aspire 3। यहाँ पर आपको मिल जाएगी एक 15.6 इंच की display, Intel Core i3 eleventh gen processor, four G B RAM, two fifty six G B S S D और यहाँ पर आप रैम और एस एस डी दोनों को ही अपग्रेड कर सकते हो, बट यहाँ पर आपको कोई भी एसडीडी स्लॉट नहीं मिलेगा, तो इस बात पे ध्यान रखना। और यहाँ पर अनफॉर्चुनेटली कोई भी MS office का भी सपोर्ट नहीं है। तो जब भी लैपटॉप खरीदने जा रहे हो दोस्तों, इन फैक्टर्स को हमेशा ध्यान रखना। ये आपको पड़ेगा थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज में। लैपटॉप काफी अच्छा है, काफी पावरफुल है, बट MS office का सपोर्ट नहीं है, तो ध्यान रखना। अब जिस लैपटॉप को लेकर दोस्तों मैं बात करने जा रहा हूँ, इसको मैं एक सर्वगुण संपन्न लैपटॉप कहता हूँ, बिकॉज यहाँ पर नेसेसरी सभी स्पेक्स आपको मिल जाएंगे और बहुत एक अट्रैक्टिव प्राइसिंग में। और यह है Asus Vivobook 14 2021 एडिशन। ये मेरा फेवरेट लैपटॉप है इस लिस्ट में। और यहाँ पर आपको मिल जाएगी एक 14 इंच की फुल एच डी LCD display, काफी कॉम्पैक्ट लैपटॉप है। Intel Core i three eleven gen processor, eight G B dual channel RAM, साथ में टू फिफ्टी सिक्स जी बी की S S D storage. RAM upgradable है, एस एस डी को आप इंक्रीज कर सकते हो। और यहाँ पर आपको एक एडिशनल एम्प्टी स्लॉट मिल जाता है एच डी डी के लिए, तो अगर आपको जरूरत पड़े देन आप एच डी डी भी ऐड कर सकते हो। और यहाँ पर आपको MS office का भी लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन मिल जाता है। तो इसीलिए दोस्तों मैं इसको एक ऑलराउंडर लैपटॉप कहूंगा। और ये आपको मिल जाएगा सिर्फ थर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज में, जो कि एक ऑल टाइम लोएस्ट प्राइसिंग है। और मेरे हिसाब से दोस्तों परफेक्ट लैपटॉप है स्टूडेंट्स के लिए, coding वगैरह सब काम यहाँ पर काफी आसानी से कर सकते हो इस प्राइस के अनुसार। अब अगर आपकी किस्मत बहुत ही ज्यादा खराब है और ये लैपटॉप आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है, देन और एक अच्छा ऑल्टरनेटिव आपके लिए अवेलेबल है और वो है एच पी 14 2021 एडिशन। यहाँ पर आपको दोस्तों ऑलमोस्ट सभी सिमिलर स्पेक्स मिल जाएंगे, बट यहाँ पर आपको कोई भी एच डी डी स्लॉट नहीं मिलता। तो इस बात पे दोस्तों ध्यान रखना, यहाँ पर आपको एच डी डी स्लॉट नहीं मिलता है, बट बाकी सभी स्पेक्स सिमिलर है। मैं अगेन कहूंगा कि आप वीवोबुक वाला ही लो, बट अगर वो आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है देन क्या करोगे, देन आप एच पी 14 ले सकते हो और ये आपको एग्जैक्टली फोर्टी थाउजेंड रुपीज में मिल जाएगा। और ये भी एक ऑल टाइम लोएस्ट प्राइसिंग है। मैं फिर से कहूंगा आप वीवोबुक लो, अगर वीवोबुक नहीं मिलता है देन जाके एच पी खरीदो। ओके ओके अब मुझे पता है कि आप में से बहुत सारे लोग कमेंट करोगे कि मैं रियलमी बुक स्लिम को मेंशन क्यों नहीं कर रहा हूँ, बिकॉज उसका प्राइसिंग इंक्रीज होकर फोर्टी वन थाउजेंड हो चुका है। मैंने यहाँ पर स्ट्रिक्टली फोर्टी थाउजेंड के अंदर वाले लैपटॉप को ही यहाँ पर सिलेक्ट किया है। बट अगेन अगर आपको फोर्टी थाउजेंड में रियलमी बुक मिल जाता है देन बहुत एक सही चॉइस होगा। एट जी बी रैम है, फाइव ट्वेल्व जी बी की एस एस डी है, बैकलिट कीबोर्ड है, शानदार टू के डिस्प्ले है। डेफिनेटली उस प्राइस में आप उसको कंसिडर कर सकते हो। इवन फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज में भी रियलमी बुक स्लिम एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। बट अगेन गाइस सभी प्रोडक्ट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उन्हीं को चेकआउट करना। खैर दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करना ना भूलिए। आपका दिन शुभ रहे, मिलता है अगले वीडियो में, एंड पीस।